मैं खुद ही अपनी बेटी का रिष्टा ढूनूँगा देखो शेरखान जी, तुम्हारी बेटी का जहां भी मैंने रिष्टा लगाया, वहां मेरी बेजती हुई है अब आप ही बताओ, कौन होगा ऐसा लड़का, जो अपने सर पे रोज पांच जूते लगवाएगा आप ही बताओ, हाँ, मैंने देखा है, मेरी अम्मी मेरे अब्ब को आज तक रोज पांच जूते मारती है और मेरी भी यही जिद है, मैं उसी लड़के से शादी करूँगी, जो रोज मेरे पांच जूते खाए तू चिंता मत कर बैटी, ऐसे लड़के बहुत मिलेंगे, इन्हें नहीं मिलेंगे, बगर मुझे मिलेंगे, कराऊंगी ऐसे ही लड़के से अरी मान जा, खुदा की बंदी, तेरी तो बीत की, मेरी बुढ़ाते में क्यों इच्छादा करवारी है देखो शेरखान जी, मैंने भी बहुत शादियां कराई हैं, भाई पहली शादी देख रहा हूँ, बढ़ी अजी, भाई मैं तो चला, जैसे तुमारे मन में आये, ऐसे करना, खुदा हाफिज देखा, जिससे भी मैंने कहा, सबने हाथ उठा दिये आप कुद नी जा सकते, अपनी बैटी के नहीं है, ठीक है, जाओंगा, कराले मेरे पूरे इलाकें बेजती, कोई कसर छोड़ मत दियो अम्मी, लाओ दसर पे दो, मुझे गोल कप्पे खाने जाना है, बेटी, तेरी उम्र गोल कप्पे खाने की नहीं है, अगर जाना है, तो अपनी अम्मी के साथ जाना क्यों, क्या डर है, कुछ अलग रहे के अभी इससे सीखना दो सिखा, भूब सिखा, बाद में दुख तुझे ही निकलेंगे, फिर मेरे समत्मना कही हो ले, जा, गोल कप्पे खा क्या, जा, जा, जा बेटा, जा गार का रख दिर लड़की पूरी मतलब मैडम, मैडम, आप को गोल कपे खाने गोल कपे? हाँ, तुम्हें क्या मतलब? मेरा मतलब यह कि मुझे भी खाने हैं तो जाओ खाओ पागल कहीं के मैं खाता लिए मगर उन्हों करा दोनको खिलाओंगा जाओ खाओ पांच रुपए हो गए भाई बैया गोल कप्पे खिला ना कितने के खिलाओं जी बाईसा मज़े दा चार खिला दो वाकिये जितना खाई से खिला दो अच्छा जी जाओ मेर् लेंदीए वणी बढ़ा आच्छाफर की बढ़ा का जी लगा जाए ना ञाए ना जी खिला थाने बढ़ा आपका। वहाई दुकान अराम से वाल गदा पूरा डूबा होता है यह लो जी आप पूरा डूबा हो लेग मेडम आप खुले पैसे है या मैं दे हूँ मैं अपने आप दे दूंगी आप जाईए चलिए तीक है मैं जा रहे हूँ मेरा नाम शेक्षिली है बाई सब कितने पैसे हुए पैसरुपे हुए जी मैंने तो पांच के ही खाए है पांच के जो आपके मिया खाके गए मिया मिया होंगे तेरी बहन के मैं तो उस कमीने को जानती भी नहीं हूँ और मैंनी देने वाली पैसे वैसे हाँ मैडम पैसे आप ये जाओंगे मैडम जब वैं पूछ रही मैं पैसे दोगा तो आप और अपने आप या दूंगी पैसे तो पैसे मैडम मैं आप या जाने नहीं देगा उस हराम जादे से तो बदला ले नहीं है किया नाम बताये था हाँ शेक शिली ये लीजी आपके पैसे अरे आमीन अरे कहां गया तुम सब लोग मामू क्या बात है क्या कर रहा थे तुम कुछ नहीं मामू खाना खा रहे थे खाना खा लिया हाँ मामू अच्छा ला मुझे भे दे दे थे मैं भी खा ले था अरे शेक शिली भाई तुम कहां गये थे मैं सारे में ढून लिया है तुम्हें बै चला गया था जी भूमने के लिए अबे ये कौन है मामू ये मेरा दोस्त है मेरे गाउं का है ये परिशान है बहुत मैं इसे अपने साथ लिया आया अच्छा क्या नाम है विटा तुमारा मामू मेरा नाम शेक चिल्ली है शेक चिल्ली मामू तुम दुनिया की साधी कराओ तुम्हें लोग साधी खान गहें मेरे दोस्त की भी साधी करा दो शाधी करेगा आँ मामू मामू मेरी साधी करा दो मामू तुम कितने अच्छे हो मा लड़की बताओं मैं लड़की बताओं मैं लड़की तो है बड़ी सुन्दर है लेकिन उसकी शर्थ है उसका पापड़ा शरीफ है और उसकी मां और बेटी एक नमबर की शैताने दोनों सेटान ममु एम यह बात तो सोचने वालाया मामु बोल भाई सेक चिली ना सर्थ मामु शर्थ अगर तूश़् जेल जा तो सिर्फ छह दिन में शादी करा दोगा तेरी श्य दिन में शादी तू का चेलाचर मामु मां में हर सणर ज्रूद कहां जोडल मैं कूँध कूद ने की करता नहीं है जोड़ से खतरनाक सर्थ है क्यों नहीं समगरूर लड़की शादी इस शेखचिली से करा देता हूं अपना बांजा बता के इस पे जूत भी पड़ेंगा तो कोई फरक ने पड़ेगा अगर इसने उल्टा कर दिया तो बल्ले-बल्ले हो जाएगी मामू क्या उस लड़की से जो लड़का शादी करेगा सुबह को उटके पांच जूत रोज उसके सर पे मारेगी ये कोई बात हुई इस से चद कोई और देख लो ए मामू तुम चिम रहा भावी मामू जो हो रहा होने दो लगंद लगड़ा लगंद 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 ये तो बिलकुल भाज इंद रिश्टा कर तो ही तो हमाज करा तो हाज ही हरा है हाज वस्तिधा है इसे रिऴाव महां आज है बेस फु isolating मैंद ये बहुत खोरे थे वाची है क्कुल्म वह ने हुएश्गे आज शूम को मैं अखनी के लिए अई भूला रिसने रिधाख वाई ने पाज़ा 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 यह देखो भाई यह वच्छा मारा अगर देख्टा लड़का अच्छा है अमें पसंद भी है तो बढ़ियाबाद वाई पर मेरी एक सरत है अगर सरत बताओ कोई गणिवचा पाज़ारा करेगी तो में यह तो मद्感 дорог trajectory से शुक्रिभ अजिफ एक यह था की मेरी लड़की आइप पाजूत रोज मारा करें ताम सेमघ सब्सक्राइब देख्टा बड़क शेखें 3 अख जारा के अवो possono ऩर्दीछ ? कोन्या था टीखर लेखिए। जूरा काी सुर्ण मेजी हचा कीज़न पर लोब को से औरो को दो कछोंगे से दिख को ची रेखिए। जूतिक अर। अबू, अब हमाँ ऐसे बिटते रहेंगे? देख मेली, तु अपनी जीब छोड़े, मैं दस जगे होके आया हूँ, जहां पर भी जाता हूँ, लोग मेरी बीजती करके मुझे भगा देते हैं, और आप तो भाषरा ही छेद दिया? अबू, मैं तो अम्मी की बात मानूंगी, तुम्हें पता है, अम्मी रोज तुम्हेरे पांच जुते मारती है, टाम तक देखते भी नहीं हो बेटी, हमारी बात तो पुरानी हो गई, तुझे गाओं में सब बत्तमीज गहते हैं, मैं तो अल्ला से ये दुआ करूँगा, कि मेरे जैसी बीवी, उपर वाला दुस्मन को भी न दे क्या के रहे हो, मैंने सब सुन लिया है, लड़कियों क्या पगाड़े पढ़ा रहे हो, हमने जो कह दिया, वो कह दिया, चाहे लड़का कभी मिले अस्सलाम आलेकुम शेर खान बच शेर खान जी, मैं इसनी आया था, हुवारा को आपको, मैं आपको ये बताने आया हूँ, कि आपकी लड़की लिए लड़का मिल गया है सच, शादी खान जी, शादी जल्दी करा दो, मैंने कहती थी, ऐसा लड़का जरूर मिलेगा कुछ तो बता, उसके गाउं का नाम क्या है, दूर का नहीं है, मेरे अपने खुद का भाण जा है, नाम है उसका शेक चिल्ली, बहुत सुन्दा लड़का है, आप पांच तो क्या, उसको रोज 6 जूते मार ले ना कहीं ये वही तो नहीं, जो मेरे पैसो से गोल कप पे खा गया था, चाचे चन, कहीं ये वही तो नहीं, जिसकी पतली सी दाड़ी है, और वो कc्चा पेन के घूमता है हाँ हाँ, वो ही तो है, मगर तुम कह जानती हो बेटी उसे मैंने भी तेर से निकाह करके तेरा हिरन नहीं बनाया तो मेरा नामी रुकसाना नहीं हाँ हाँ कर दू क्या सोच रही है हाँ अम्मी हाँ कर दो अब जल्दी शादी करा दो मेरी मुझे बदला भी तो लेना है हाँ हाँ कर दी का निकाह करा दो ठीक है जी पराय देता हूँ लेकिन उस लड़के की एक शर्थ है उसे जहेज चाहिए और जहेज में कुछ सामान चाहिए वो मैं आपको बताय देता हूँ उसको जहेज में एक मुर्गी, एक फूसल, एक छाज यानि एक सूप और एक खालिक का नस्तर चाहिए हमें सम्मन्जूर है साधी खान जी ठीक है अगर आपको सम्मन्जूर है तो मैं चलता हूँ अब आप लोग शादी के तयारी करो अच्छा सरौ आवाले को अच्छा मैं पता तो जब लगेगा जब शादी हो जाएगी अरे तू चुप रहें अब तो माँबू तुमारी साधी करा देंगे फिर तो सास साथ रिया करेंगे जो ओरत अपने शोहर को पंच जूत रोज मारेगी हैं इनके कितनी बदनामी होगी इनके साथ साथ हमारे कितनी बदनामी होगी भावी तुम जिंदा मत करो मैंने भी साली का हीरन ना बनाया तो मेरा भी नाम शेक चिली नहीं बस एक बार मामू मेरी सर्थ पूरी करवाद है फिर मैं न जानी हाँ क्यों सल्मू सही बात है बेटा रे तेरी एक एक चीज मिलेगी बस आगे तू जान कि तू आगे क्या करेगा हमने तो कभी नहीं सुना जो पांच जूत रोज अपने पती के मारे या अल्ला कैसे जमाना आगे आ ये ठीक है होने दे जो हो रहा तू खाना बना चलक है हमें बनाते हम अब ही आते हम जलो सेटी जलो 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 गूप काते है बेटे मामा ले खुशकमरी दे दी अब है शादी के छै दिन रहागा है तयारी भी करनी है अब तू बेटबेटबेटबेरा मूग या टुकाटटगर देगा जल पानी लेगा पता नहीं क्या होगा शेक चिल्ली का और कैसे हो भायजान कैसेशल लाे हं कंदाब अव एक व्यर कर दिया अब अब प्र वाल्डा कैसे करता है सलाम वालेकुम वालेकुम अ यहां जी ठीक हैं कैसे खड़े हो यहां पर खड़े क्या है बाइजान मैंने तुना है कि पांच जूते वाला रिस्ता तुमने अपने दोस्त से करा दिया है जब हमारे सेग जी राजी हो गई तो रिस्ता भी हो गया खामाँ चे बड़ गंजू जम्रा रिस्ता क्या तो क्या वैसे रिस्ता था बड़ा बेजती वाला लेकिन मेरे अब्बूने सालों को मार मार के बगाया आई जान मैंने भी साली को सबक ना सिखाया ना तो मेरा भी नाम शेक शिली नहीं तुम क्या सबक सिखा होगे जब देखो जी तुमने पहली वार अच्छा काम किया है मेरी रुखसाना को अच्छा शोहर दिला कर तुम कितने अच्छे हो अच्छा तुम्हें पहले भी था पर तुम मा बेटियों ने छोड़ा कहा अम्मी एक बात और उन्होंने तो देहेज भी नहीं मांगा अबू तो जत बचानी भारी पढ़ रही है लोग क्या कहेंगे कि जैसी मा वैसी बेटी देखो अगर एक लबस भी निकाला ना तो बिनबात के कुछ हो जाएगा हो ना क्या है बगार टैम के जूतमाल लेगी बगर मा उपर खुदा से जाके पूछूँगा कि मैंने ऐसा कौन सा गुन निटिता खुदा कर जि बॉक्स ब्राव बडान जी काजी जी नहीं आहे और धीचि जी कहीं भार गया हूं मामू आजाएंगे आजाएंगे तस्तित है असलाम वालेकूं अब कैसे चीख रहा है अधिका बढ़ाने कह रहे है मामू निका पढ़ा दो सेख चिल लिगा अब ये निका भी मुझे पढ़ाना पढ़ेगा तुम पढ़ा दे नहीं हाँ ला इलाह इलालाह मुहम्मद ररसूल्लाह मैं गवाई देता हूँ और मुहम्मद और मुहम्मद अल्हा के सच्चे प्यारे रसूल है अब पढ़ो शेक चिली वल्द जलाल अद्दीन तुमारे निका में रुखसाना बेगम वल्द शेर खान तुहाजार सिक्चा है राजलवक्त बिना नाम नफय के पाँच यूते सुभा को क्या तुम्में कुभूल है? हाँ जी मैं कबूल करता हूँ ऐसे बोलो मैंने कबूल किया उसको एक बार और बोलो मैंने कबूल किया उसको पहा Chinese मेरे कवालो शाबाज, खड़े होके सलाम करो सलाम वालेकुम सब को सलाम वालेकुम सलाम मुबारको बेटो बेटा, यहाँ बैटो सेख जी, पांच जूत रोज लगा करेंगे, कबूल है? खामाश ये बड़ गंजो पांच केजे, छे मार ले, मुझे कबूल है बाई, ये क्या, पांच जूते रोज निकाम है? ये तो हमने पहली दफ़ा सुना है हाद अप्मधिज साब, लाड़ी कौन से मंगाई जाए? अजी, गाड़े क्या मंगानी? मैं तो यूं कह रहा था, जोड़ा पुकी मंगा लो हमारा दामात गोड़ा पुकी में जाएगा, बड़े सरम की बात है सरम की एजिक तरसी में, सरम की बात है, सरम की बात है हमें तक गोड़ा पुकी ठीक है, नारबाज चैम नहीं है मामू, गोड़ा पुकी ठीक है बोड़ा पुकी मंगालो और वो बताओ के हमारे जहेज का सामान का है जहेज का समान गठाओ रखाओ रखाओ एक भी समान कम नहों वर्ना मैं बिल्कुर निकानी करने वाला नहीं बेटा नहीं ऐसे नहीं बोल तो ठीक है तो आज आओ आप तयारी करो मुर्गी मुसल चाज भी यार उकरश्टर भी कहां गए शेर खान जी यह सामान नहीं लाए यह ठीक अब हूँ बैठ जाओ मेटेगी यार यह सही है कुल्ले में चलेंगे जाली याव इन भाई बैठ जाओ चल रहा है लुमो तुभी बैठ लाओ लेवाई ये पकड़ ये भी पकड़ ये भी पकड़ मुर्खी कहां अच्छा इसमें है मुर्खी पहला चाहिए है कि ठीक है ठीक है इसे रख दो ठीक है जी तो तुम्हें काम करो लड़की को ले आओ जाओ समान ले आए बेगम को लाए नहीं मेरी बरात इसमें जाएगी बुग्गी में बड़े शर्म की बात है अच्छा अर्जो तुम मा बेटी करती हो बड़ी इक्जत की बात है कैनल करते ह LISA अ अ है अ Anny करणा है अब है यह करता है लो करता है जो यह कर दोदा के ते है प्रुप जान जी अच्छा तो शेर्फान जी अच्छा परधान जी बई गलती से भी हो तो मापकर जो नहीं आजी बस आपकी बच्ची को अपनी बच्ची बना के लिए जा रहा है ठीक आपको बैठ लो चलो बैठ देख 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 झाल झाल